हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग, स्वागत है सबका मेरे चैनल में। मैं हूं आपका बेयर। दोस्तों आज बात करेंगे एसबीआई की एटीएम सिक्योरिटी सिस्टम के बारे में। क्या है ये चीज, आराम से बात करेंगे। अगर आपको याद होगा दोस्तों, कुछ दिनों पहले या कुछ महीनों पहले एसबीआई की ये न्यूज़ आई थी कि वहां पे अभी ओटीपी सिस्टम करके एक चीज आएगी। मतलब जैसे ही आप कैश विड्रॉवल करने जाओगे, अगर अमाउंट दस हजार से ऊपर है तो आपको एक ओटीपी आएगा और आपको वो ओटीपी वहां पे इंसर्ट करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप अपनी कैश निकाल पाओगे। और यह सिस्टम उसकी सिक्योरिटी बढ़ाने के लिए की जाने वाली थी। अब एक्चुअली किस तरह से इंप्लीमेंट होगी, कब इंप्लीमेंट होगी, इसको लेकर के कोई पिक्चर वहां पे क्लियर नहीं था, बट वो पिक्चर आज यहाँ पे क्लियर हो चुका है। उसके बारे में ही हम लोग यहाँ पे आज बात करेंगे। छोटा सा वीडियो होगा, बट आगे जाने से पहले मैं चाहता हूं कि आप इस सिस्टम के बारे में आप मुझे बताओ कमेंट में, आपके आपको कैसा लगा ये सिस्टम। क्या हर बैंक को ये ओटीपी सिस्टम इंप्लीमेंट करना चाहिए? क्या ये इंप्लीमेंट करने से आपको लगता है फ्रॉड कम होंगे? वीडियो दोस्तों अगर मेरा अच्छा लगता है, आपको कंटेंट अच्छा लगता है, आपको इंफॉर्मेशन मिलती है मेरे वीडियो से, तो मेरे चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाले हर एक वीडियो की न्यूज़ जो है वो डिटेल के साथ आपके पास पहुंचे और आप अपने डिसीजंस अच्छे से ले सको और अलर्ट रह सको। बात है दोस्तों एसबीआई की। कुछ महीने पहले एसबीआई की सिक्योरिटी सिस्टम से ये बात आई थी कि वो लोग अभी एक ओटीपी टाइप सिस्टम लाने वाले हैं। जैसे हम लोग कोई ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो हमें पहले एक ओटीपी आता है कंफर्मेशन के लिए हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल पे, और हम उसे जब एंटर करते हैं तभी ट्रांजैक्शन जो है वो प्रोसेस किया जाता है। इसी के जरिए ऐसा ही एक सिस्टम बैंक अभी एटीएम में लाना चाहती है, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि फ्रॉड्स अभी एटीएम थ्रू भी बहुत ज्यादा बढ़ चुके हैं और इसको रोकने के लिए कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ करने की जरूरत थी। भारत का सबसे बड़ा बैंक है दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इसके एटीएम भी बहुत ज्यादा है, इसके कस्टमर्स भी बहुत ज्यादा है और इसकी कैश की लेन देन भी बहुत ज्यादा होती है। तो बैंक ने सोचा क्यों ना दस हजार रुपए के ऊपर का जो भी विड्रॉवल होगा उसके ऊपर आपको जो है वो ओटीपी लग जाएगा, आपके फोन पर आ जाएगा, आपके उसी फोन पर आएगा जो रजिस्टर्ड, मैं कह रहा हूं दोस्तों रजिस्टर्ड नंबर है एसबीआई के साथ में। तो उस नंबर के आने के बाद आप तभी अपना ट्रांजैक्शन जो है प्रोसेस कर पाओगे। ये तभी होगा अगर अमाउंट दस हजार से ऊपर है, यानी कोई भी फ्रॉडस्टर जब भी अमाउंट निकालता है तो वो बल्क में निकालना चाहता है, एक साथ निकालना चाहता है, बड़ी अमाउंट निकालना चाहता है। तो उस बड़ी अमाउंट को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पे जो है वो ओटीपी डाला गया है। बट ये ओटीपी का भी एक सिस्टम है, ये जो है ये ऑनलाइन थ्रू नहीं होगा।
ये सिस्टम जो इम्प्लीमेंट किया जा रहा है दोस्तों सितंबर 18 से किया जाएगा, मतलब फ्राइडे से यह सिस्टम जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा। अब जब भी आप पैसा निकालने जाओगे तो आपको अपना जो डेबिट कार्ड का पिन है वो तो डालना ही डालना है, बट अगर आपकी अमाउंट दस हजार से ऊपर है, ज़्यादा है, तो आपको वहां पे आपके फ़ोन पे आए हुए ओटीपी को भी एंटर करना है, तभी आपका ट्रांजैक्शन जो है वो सक्सेस होगा और आप पैसे निकाल पाओगे। अभी ये कंपनी ने, बैंक ने जो है ये फ्रॉडस्टर को रोकने के लिए और कस्टमर की सेफ्टी बढ़ाने के लिए किया हुआ है। मिनिमम अमाउंट दस हजार रखा हुआ है ताकि ये वो अमाउंट है जिससे ऊपर जनरली लोग एक साथ अमाउंट नहीं निकालते जब तक तो कोई इमरजेंसी नहीं आती है। अभी ये सिक्योरिटी क्यों, मतलब कब से कब तक है? ये रात के आठ बजे से सुबह के आठ बजे तक, यानी वो टाइम जहाँ पे फ्रॉडस्टर ज्यादा एक्टिवेट होते हैं और इसी टाइम पे चोर जिन्होंने यहाँ पर डेबिट कार्ड चुराया, ये सब बंदे लोग इसी टाइम पे पैसे निकालते हैं जब बैंक का सपोर्ट सिस्टम थोड़ा वीक होता है, काफी लोग काम नहीं कर रहे होते ये टाइम पे, तो यही एक अपॉर्चुनिटी होती है उनके लिए पैसा निकालने की। ये चीज है दोस्तों किस तरह से इंप्लीमेंट हो रही है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बैंक के एटीएम बहुत ज्यादा है और किस तरह से बैंक इसको अपने सिस्टम में इंटीग्रेट करेगी और साथ ही साथ में किस तरह से लोगों तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचेगी। जो एजुकेटेड है, जो डिजिटली साउंड है, वो लोग तो चीजों को समझ जाएंगे, बट वो जो सीनियर सिटीजन है, जो अभी-अभी एटीएम चलाना सीखे हैं, अभी-अभी उनका पिन कोड डालना जिनने सीखा है, उनको ओटीपी डालना कैसे आप सिखाओगे? अगर आप स्टेट बैंक में जाते हो रेगुलरली तो आपको एक चीज पता होगी, स्टेट बैंक में पहले आपको एक डबल डिजिट डालना पड़ता है, उसके बाद में पिन डालना पड़ता है, तब जाके ट्रांजैक्शन होता है। अब यहाँ पे वो डबल पिन, ओटीपी और उसके साथ में आपका पिन, तो शायद यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजन, थोड़ी डिफिकल्टी उनको हो सकती है जो टेक्निकली उतने साउंड नहीं है। तो अब आइडिया तो स्टेट बैंक ने बहुत ही अच्छी लगा दी है दोस्तों, और ये शायद काम कर भी सकती है, लेकिन आने वाले टाइम में देखना बनता है कि या जो चीज है, ये जो सिस्टम है, ये यूजर्स के लिए कितना यूजर फ्रेंडली होगा या फिर ये लोगों की दिक्कतें बढ़ाएगा। दोस्तों ये थी न्यूज स्टेट बैंक के बारे में। न्यूज अच्छी लगी है तो आपके व्यूज जो है कमेंट में जरूर बताइएगा, न्यूज आपके दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को Subscribe कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। Thank you very much.